नमस्कार सभी भाइयों को। अगर आप बकरी पालन करने का मन बना चुके हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि जितने भी नए बकरी पालक हैं ना वो लोग फेल हो जा रहे हैं बकरी पालन में, क्योंकि उनसे बच्चे नहीं बच रहे हैं। और बकरी पालन में अगर बच्चे को आप बचाते हैं ना तभी प्रॉफिट होगा। मैं आज आपको बताऊंगा कि बकरी पालन शुरू करने के लिए आपको क्या-क्या होना चाहिए, कैसे आपको करना है, पूरी डिटेल देंगे, पूरी वीडियो देखिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बकरी पालन शुरू करने के लिए दो मंथ सबसे बेस्ट मानते हैं हम। एक तो पहला होता है आप सितंबर अक्टूबर में शुरू कीजिए, नहीं तो आप फरवरी बाद मतलब फरवरी लास्ट और मार्च से शुरू कर सकते हैं। नए बकरी पालक के लिए सबसे बेस्ट महीना जो होता है, अच्छा महीना होता है, वो होता है फरवरी वाला। फरवरी मार्च में आप बकरी ले लीजिए। फरवरी मार्च में अगर आप बकरी लेते हैं तो उस समय की बकरियां बीमार नहीं पड़ती। जैसे गर्मी के दिनों में ये बकरियों को हम जितना खिला रहे हैं इस समय, अगर यही चीज़ हम गर्मी में खिलाएं तो इनका ग्रोथ डबल हो जाएगा। तो ठंड में बकरियां थोड़ी बहुत दुबली होती है, लेकिन गर्मी में अच्छा रहती है और साथ में गर्मी में बकरी को बीमारी नहीं होती है। तो आप फरवरी मार्च में नया बकरी पालन डालने का सोच रहे हैं ना, तो फरवरी मार्च में शुरू कीजिए। देखिए हमारे पास ये बकरियां हैं बर्बरी की, इसके पहले मैंने सत्तर बकरियां सेल किया था और देख रहे हैं सभी बकरियों का आप हेल्थ भी दे सकते हैं, यह लोडेड है, बच्चा देने वाली है। और इधर दिखाइए, सभी बकरियां हमारी खा रही हैं इस समय, जो हम खिला रहे हैं इनको वो खिला रहे हैं भूसा, केवल भूसा दे रहे हैं। शाम को हरा चारा और भूसा दिया जाएगा और केवल भूसा दे दिया जा रहा है। और देख रहे हैं उधर पूरा खाकर खत्म कर दिया। और बकरी पालन देखिए सबसे बड़ी जो समस्या क्रिएट होती है वो होता है कि बकरी का चुनाव। जब भी आप बकरी खरीदने जा रहे हैं, बकरी पालन करना है तो बकरी लेना है, तो आप अच्छे क्वालिटी की बढ़िया में बकरी लीजिए। जैसे हमारे पास ये बकरी है, तो वहाँ पे नीचे दिखाइए, यहाँ पर बकरी है, तो क्वालिटी अच्छा होना चाहिए, मतलब कि उसका शरीर भरा हुआ होना चाहिए और साथ में बच्चा देने की कैपेसिटी दो दो बच्चे देती है। और एक चीज़ मायने रखता है बहुत ज़्यादा, दूध, थन की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। ये बकरी लोडेड है, अब देख रहे हैं अभी थन बढ़ाना शुरू किया है, तो थन की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, दूध की मात्रा अच्छा होना चाहिए। जितने फार्म पे बच्चे की मृत्यु होती है, अगर बच्चे की मृत्यु मोर्टेलिटी जितना ज़्यादा हो रही है, इसका मतलब आपके बच्चे बच नहीं रहे हैं। उसमें सबसे मेन कारण आता है दूध, दूध की पूर्ति नहीं हो पाना। बकरी अगर अच्छी रहेगी, हेल्दी रहेगी, तो उसके पास दूध अच्छा होगा, बच्चे जो आएंगे हेल्दी आएंगे। हमारे पास तीन बच्चे हैं, ठीक है, तीन यहाँ पे बैठे हुए हैं और एक बच्चा वहाँ पे ब्लैक में, देखिए वहाँ पे। और यह बच्चा जो है सभी इसी मतलब इसी ठंडी का, और सभी का हेल्थ आप देखेंगे सभी अच्छे हैं। उसके पीछे और एक रीजन है, हमारा ब्रीडर जो है बहुत हेल्दी है, ये सी I R G का ब्रीडर है बर्बरी का, तो इसकी वजह से बच्चे हमारे हेल्दी आते हैं।
और बकरी जब हम लाए थे इसको पीपीआर हो गया था, लग रही थी कि मर जाएगी, लेकिन इसका भी शरीर धीरे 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 करके भरता चला गया, क्योंकि नई बकरी आप लाते हैं ना फार्म पे तो समस्या क्रिएट होगा, उनके साथ बीमारियां आएंगी, बच्चा फेंकना, दूध की कमी समस्या आएगा। लेकिन आप जब बकरी खरीदने जा रहे हैं तो उस वक्त आप देखिए बकरी अच्छी होनी चाहिए। अगर अच्छी क्वालिटी का बकरी लेते हैं तो कभी भी नुकसान नहीं होगा आपका, कभी भी लॉस में नहीं जाएंगे। क्योंकि अगर दूध हो रहा है बकरी के पास, कोई भी बकरी अगर आपके पास है, अगर मिल्क कैपेसिटी उसकी अच्छी है तो आपके यहाँ फार्म पे बकरियों का विकास जो है अच्छा रहेगा। जितना भी ज़्यादा आप बकरी आप ले लें और क्वालिटी मेंटेन नहीं रखते हैं तो आपके यहाँ बकरियाँ बचेंगी नहीं। एक तो दो दांत की बकरी लेना है, देख लेना दो दांत मतलब वही बारह से लेकर आप तीस महीने के बीच की बकरी ले सकते हैं। पहली बार की अगर पटिया है तो बारह और महीने की होगी, तीस मंथ तक के ले सकते हैं। और खान पान की अगर हम बात करते हैं, शेड पे आपको पहले पैसा खर्च नहीं करना, शेड छोटा मोटा बनाना है। जैसे हमने बाद में यह बनवाया शेड, और उधर देख रहे हैं उधर हमारा काम चल रहा है एक शेड का, दूसरा शेड उधर बन रहा है साइड में, एक और फार्म बन रहा है, और इधर मेरा हमारा पहले वाला शेड है। तो हमने शुरू में प्लान में बकरी पालन शुरू किया था, धीरे धीरे मुनाफा होता गया, फायदा होता गया, तो धीरे धीरे हम बढ़ाकर आज बड़ा सेट कर लिए हैं। और जो बकरी हमारे पास पहले जो थी उतनी अच्छी क्वालिटी में नहीं थी, हम इस बार क्वालिटी में बकरी भी लाए हैं, ब्रीडर भी लाए हैं, अब सब लोडेड हैं, बकरी नहीं आई है तो अब ये सभी बच्चा देंगे तो अच्छी क्वालिटी की हमारे पास बर्बरी तैयार हो जाएगी। और देखिए जब दूध होगा तो बच्चे तैयार होंगे। और एक चीज़ मायने रखता है, बकरी को अच्छा दूध उतारना है, दो सौ ग्राम दाना और हरे चारे की व्यवस्था जरूर करें। हरा चारा कई तरह से हम अवेलेबल करा सकते हैं। एक तो होता है कि सीजनल हो गया तो सीजनल आप उगाइए, इस समय जो है मक्का, बरसीन, रिजका, मलाई घास, ये सभी इस समय उगा सकते हैं। गर्मी आ रहा है तो गर्मी में आप नेपियर लगा दीजिए, मक्का लगा दीजिए, तो सीजन के हिसाब से चारा लगाते रहिए, क्योंकि हरा चारा जितना ज़्यादा बकरियों को मिलेगा उतने ज़्यादा हेल्दी रहेंगे बकरी भी और बच्चे भी। तो हरा चारा के बिना बकरी पालन नहीं हो सकता। साथ में दो सौ ग्राम दाना की व्यवस्था आपको जरूर करनी चाहिए। ओके।